हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे चैनल सिखा की रसोई में आज मैं बच्चों के लिए मलाई ब्रेड पिज्या बनाने का वीडियो लेकर आई हूँ अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ब्रेड पिज्या बनाना बहुत ही आसान है ये आपके बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा आप इसे एक बार चरूर ट्राइ करें इसके लिए मैंने साथ से आठ वाइट ब्रेड लिया है एक बाल मलाई, एक टमाटर बारी कटा हुआ, एक प्याज बारी कटा हुआ, एक सिमला मिज बारी कटा हुआ, धनिया की पत्ती हरी मिर्च, दो टेबल स्पून चिली सॉस, तीन टेबल स्पून सूजी और एक टेबल स्पून रेड चिली सॉस अगर आपके पास रेड चिली सॉस नहीं है तो आप इसको इसके बेग कर सकते हैं अब हम एक बाउल में मलाई को निकाल लेंगे और उसमें टमाटर, प्याज, सिम्ला मिर्च, धन्या की पत्ती, हरी मिर्च, चिली सॉस, सूजी और रेड चिली सॉस और स्वाद के अनुसार नम्मक डाल कर इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे यह देखे यह अच्छी तरह से मिल गया है अब हम इसको ब्रेट के एक साइट पर लगा देंगे यह काफी हेल्दी होता है आपके बच्चों को यह बहुत ही पसंद आएगा इसी तरह हम सारे ब्रेड में पेस्ट को लगा लेंगे देखे मैंने सारे ब्रेड में लगा लिया है अब हम तावा लेंगे उस पे हलका सा तेल लगाएंगे इसमें जादे तेल की जुरुवत नहीं पड़ती है अब हम जिस तरफ पेस्ट नहीं लगाएंगे उस तरफ से ब्रेड को रख देंगे अब हम ब्रेड का एक साइड अच्छी तरह से सेख लेंगे फिर इसे हम दूसरी तरफ पलट देंगे और इसे अच्छी तरह से सेख लेंगे इसमें जादे तेल की जुरुवत नहीं पड़ती है देखिए ये कितना अच्छा सिग्या है ये हमारा ब्रेड पिज्या बिल्कुल तैयार है ऐसे ही हम सारे ब्रेड को सेख लेंगे ये पिज्या खाने में काफी स्वादिस्ट लगता है आप इसे एक बाद जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएं अगर आपको मेरा ये रेस्पी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें थैंक यू